star plus के शो गुम है में सई की बढ़ती परेशानी और उलझनों को देखकर Usha मौसी काफ़ी उदास हो जाती हैं। वहीं दूसरी तरफ जब सई और सवी आ जाते हैं नागपुर तो Usha मौसी भी काफ़ी परेशान हो जाती है, क्योंकि वो जानती है कि सई खुद सवी की सच्चाई कभी भी किसी को नहीं बताएगी। वहीं दूसरी तरफ सई जो काफ़ी अरसे से जानना चाहती है कि आखिर उसके बाबा कौन है और कहाँ है, उसकी ये मासूमियत और परेशानी देखकर Usha मौसी ये समझती है कि उसे अब समय आ गया है कि ये बात सबको बता देनी चाहिए, लेकिन सई ये बात नहीं मानती, इसलिए आखिरकार मजबूर होकर Usha मौसी को करना ही पड़ता है पाखी को PHONE. वहीं दूसरी तरफ जब पाखी PHONE उठाती है तो उसके सामने एक बहुत बड़ा सच का खुलासा होता है, जो खुलासा और कोई नहीं खुद Usha मौसी करती है। और Usha मौसी पाखी को बता देती है कि सवी और किसी की नहीं बल्कि विराट और सई की बेटी है। पाखी ये बात जानकर काफ़ी हैरान हो जाती है, क्योंकि उसे मालूम है कि सई कभी माँ नहीं बन सकती। तो उसे Usha मौसी बताती है कि जब सई घर छोड़कर गई थी तो वो प्रेग्नेंट थी और ये बहुत बड़ा चमत्कार था कि इतने बड़े हादसे के बाद भी सई को कुछ नहीं हुआ और सई ने विराट की बेटी को जन्म दिया। पाखी ये बात जानकर काफ़ी हैरान हो जाती है। अब देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि पाखी इस सच का खुलासा विराट और चौहान निवास के लोगों के सामने करेगी या फिर Usha मौसी का सच जानकर चुपचाप रहेगी। इसी तरह एपिसोड्स में आगे जानने के लिए आप लोग बने रहिए हमारे साथ।